उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती और टीजीटी पीजीटी की भर्ती का एकदम से मजाक सा बन रखा है। कभी नया शिक्षा सेवा चयन आयोग कहता है कि जी हमारे पास में पूरी कार्य प्रणाली नहीं बनी है, कभी कहते हैं कि जी हमारे पास में जो हमारा आयोग है उसका पूरे विधि विधान से बैठक नहीं हुई है, अध्यक्ष नहीं मिला है, कभी कुछ कह देते हैं, कभी कुछ कह देते हैं। वास्तव में आजकल युवाओं को लेकर के मजाक बना रखा है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश सरकार भी इस वक्त, शिक्षा विभाग भी, माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, उनका शिक्षा मंत्रालय भी इस बात को देख करके आराम से मजे ले रहा है कि किस तरीके से प्रदेश का भविष्य, जो इस उत्तर प्रदेश का भविष्य है, आगे चल के जो अध्यापक बनेंगे इंटर कॉलेज में, प्राइमरी में, जूनियर में, जो बच्चों को पढ़ाएंगे, है ना, जो इस प्रदेश के नाम को आगे लेकर के जाएंगे, और वही व्यक्ति सड़कों पर बैठ के प्रदर्शन कर रहा है। ज्यादा अगर कहोगे तो लाठीचार्ज करवा दिया जाएगा उन पर। भूखे प्यासे लोग सड़कों पर बैठे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। ना तो माननीय योगी आदित्यनाथ जी पर इसका कोई फर्क पड़ रहा है, ना उनके शिक्षा मंत्रालय पे, शिक्षा विभाग पे कोई भी इस पर फर्क नहीं पड़ रहा है। नया शिक्षा सेवा चयन आयोग भी बन गया है, उनके अध्यक्ष भी आ गए थे, सब कुछ हो गया, ना उनकी तरफ से कोई न्यूज आ रखी है। एक अभी कटिंग ये अखबार में आई थी, तो मैंने कहा कि इसको लेकर के आपको मैं बातें बता दूं कि महाकुंभ के बाद ही <clears throat> शुरू हो सकेगी शिक्षक भर्ती, करना होगा इंतजार। अब ये न्यूज़पेपर वाले जो इनको जानकारी मिल जाती है उसके आधार पर ये छाप देते हैं खबरें, जिनसे हमें भी जानकारी मिलती है, जिनसे आपको भी जानकारी मिलती है। लेकिन वास्तविकता ये है कि 2019 के बाद से, 2019 के बाद से 2020, 21, 22, 23, 24 और ये 25वां आने वाला है। 1, 2, 3, 4, 5 और ये भी साल अगर जोड़ लेंगे तो छठवीं साल, 6 साल से उत्तर प्रदेश में लाखों युवा सीटेट पास करके, टेट पास करके बैठे हैं, कोई मतलब नहीं है भर्ती का। बड़ी मतलब आज मैं कहते वक्त बड़ा आ, बड़ा अजीब सी स्थिति में हूं कि पता नहीं इस चीज पे क्यों सरकार का ध्यान नहीं जा रहा है, क्यों वो उस तरफ नहीं देख रहे हैं कि लाखों युवा बेरोजगार घूम रहे हैं। सरकार इसको लेकर के कुछ बात ही नहीं कर रही भाई साहब। ऊपर से अगर आप देखोगे तो जो 4163 जो पद थे टीजीटी पीजीटी, जिस पे आपको पता है कि 2 साल पहले आवेदन की प्रक्रिया भी पूरी हो चुकी है, इस पर भी कोई मतलब नहीं है। अब खबर मिल रही है कि भैया ये भर्ती जो है लंबित होंगी और परीक्षाएं अब महाकुंभ के बाद ही कराई जाने की तैयारी है। मैं मानता हूं महाकुंभ आवश्यक है, विश्व भर के लोग यहां पर आते हैं, लेकिन जब वो विश्व भर के लोग आएंगे और जब यहाँ पे देखेंगे कि प्रदेश का युवा रोड पे बैठ करके प्रदर्शन कर रहा है, आंदोलन कर रहा है, किस लिए? अपने रोजगार के लिए। शर्म आनी चाहिए प्रदेश के आला कमान सरकार को।
कि इस तरह की घटनाएं हो रही हैं। बट जो भी हो रहा है मेरे हिसाब से बिल्कुल भी सही नहीं हो रहा है। सभी प्रदेश भर के अपने भाई बहनों से बस यही हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिएगा और इस सरकार के खिलाफ प्रदर्शन जिस भी तरीके से हो सकता है, जिस भी एंगल से हो सकता है, करते रहिएगा, विरोध करते रहिएगा। और ये इस सरकार को जवाब मिलना जरूरी है इस चीज़ का कि आपने युवाओं के लिए कुछ नहीं किया है, तो आगे आने वाले चुनावों में भी सरकार के लिए कोई हमारे पास जगह नहीं है। धर्म से सब कुछ नहीं होगा। मैं मानता हूं बीजेपी सरकार सनातन धर्म के लिए, हिंदू धर्म के लिए कुछ काम करने का प्रयास कर रही है, लेकिन उस धर्म को भी हम क्या ही करेंगे अगर रोजगार ही नहीं रहा तो। मेरा तो ऐसा मानना है। बाकी और भी बहुत सारी बातें हैं, <clears throat> बात करेंगे इन मुद्दों पर। कोई आज सार्थकता मुझे नजर नहीं आ रही है, अब क्या ही कर सकते हैं इस चीज में, बट जो भी है ठीक नहीं हो रहा है। अब आपकी भर्ती परीक्षा के लिए अगले छह महीने आपको और इंतजार करना पड़ेगा। इस बीच में क्या करें अनुपम भाई यार, ये बता दो यार। कुछ नहीं है भाई साहब, अपना थोड़ा बहुत पढ़ाई सेल्फ स्टडी करते रहिए, बाकी अपने सारे के सारे कामों को करते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम। कुछ खास इंफॉर्मेशन मैं इसमें आपको बता नहीं पाया, लेकिन जो भी महत्वपूर्ण बातें थी वो मैंने आपको इसमें बता दी। अच्छा लगा होगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पढ़ते रहिएगा भैया।